Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Vikas life care limited की ओर से जून क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड रिजल्ट आउट हो चुका है स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड का, जो कि फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट है और आज इस वीडियो में कवर करेंगे। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे और नंबर्स की बात करें तो नंबर्स जो दिए गए हैं लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी जो इनकम जनरेट किया गाइज, इनकम है वो 94.3 करोड़ का मार्च 24 में 136 करोड़ का और जून 23 में 110.5 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है लेकिन ईयर ऑन ईयर के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस कंपनी का हुआ है 94.3 करोड़ का मार्च 24 में 130 करोड़ का और जून 23 में 97.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंसेस भी डिक्रीज किया। जिस तरह से इनकम में डाउन है quarter on quarter year on year में एक्सपेंस में भी डिक्रीज किया। पिछले क्वार्टर में 6.3 करोड़ के एक्सेप्शनल आइटम्स में खर्च हुआ था जिसके कारण कंपनी को लॉसेस हुआ और इस बार का प्रॉफिट है 3 लैक्स का, पिछले क्वार्टर में 62 लैक्स का लॉस है और जून 23 में 12.9 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो रिकवर है लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। आफ्टर टैक्स कंपनी का लॉस है 2.9 करोड़ का, मार्च 24 में 2 करोड़ का लॉस है और जून 23 में 11.6 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में लॉसेस देखने को मिला, बहुत ज़्यादा गिरावट है क्योंकि टैक्सेस 2.9 करोड़ का पे करना पड़ा, इस बार टैक्सेस भी बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है। अगर नेट यहाँ पे ईपीएस की बात करें माइनस जीरो रुपीज़ का है, quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट आया है ना बहुत ही वीक रिजल्ट आया है क्वार्टर कंसोलिडेटेड बेसिस पर। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 93.9 करोड़ का मार्च 24 में 127.8 करोड़ का और जून 23 में 106.3 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। और एक्सपेंस 93 करोड़ का मार्च 24 में 124.3 करोड़ का और जून 23 में 91.7 करोड़ का, जो कि डाउन है quarter on quarter year on year में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 87 लैक्स का मार्च 24 में 3.5 करोड़ का और जून 23 में 14.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन है लेकिन टैक्स 2.9 करोड़ का पे करना पड़ा, इसके कारण लॉसेस है इस बार का 2 करोड़ का। मार्च 24 में 1.8 करोड़ का प्रॉफिट है और जून 23 में 13.3 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 0.00 रुपीज़ का माइनस में, जो कि कोई भी ईपीएस नहीं है गाइस। तो यहाँ पे कह सकते हैं कंपनी का जो रिजल्ट आया ना ओवरऑल बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम ही नहीं बल्कि प्रॉफिट भी कंपनी का बहुत ही वीक देखने को मिला है, क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन देखने को मिला है। और अगर हम इसके शेयर की बात करेंगे तो कंपनी का जो शेयर है 5.25 रुपीज़ पे कल क्लोज किया था और इसका रिजल्ट जो आया है फाइव पी एम में इसका रिजल्ट आया है और शेयर इसका कल के दिन 0.76% का लॉसेस देखने को मिला था। फाइव डे में 0.19% का लॉस है, वन मंथ में 3.8% का लॉस है और सिक्स मंथ्स में 28% का लॉस है। गाइस कंपनी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन जा चुका है, लेकिन जिस तरह का रिजल्ट पेश किया ना कंपनी और ज़्यादा डाउन आ सकती है। तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं गाइस, मैं कहूँगा आप इसमें भी एंट्री मत कीजिए, बहुत ज़्यादा रिस्क है इसमें एंट्री करना। सो कंपनी 4.99 रुपीज़ पे एक सपोर्ट ले सकता है, जो कि गाइज कह सकते हैं। और इसके अलावा गाइज अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हो तो इसको इग्नोर कीजिए पूरी तरह से, बहुत ज़्यादा वीक है रिजल्ट में। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.